आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, दिया गया प्रश्न है, ट्रांसफार्मर की कुंडली को क्या कम करने के लिए नर्म लोहे का बनाया जाता है? विकल्प दिया गया है पहला स्थैतिल्य हानि, दूसरा भंवर धाराओं से उत्पन्न हानि, तीसरा विद्युत धारा के विपरीत उत्पन्न बल और चौथा उपरोक्त में से कोई भी नहीं। प्रश्न के अनुसार हम अगर किसी ट्रांसफार्मर की बात करते हैं तो उपरोक्त चित्र में दोस्तों एक ट्रांसफार्मर प्रदर्शित है, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो आप देख रहे हैं यह क्या है, प्राथमिक कुंडली है, ठीक है। तो ये क्या होती है, इसे कहा जाता है प्राथमिक कुंडली। और ये प्राथमिक कुंडली का तात्पर्य क्या होता है कि प्रवाहित धारा जो है वो आप प्राथमिक कुंडली से आईपी प्रवाहित करते हैं। तो ये जो होता है ट्रांसफार्मर वह अन्योन्य प्रेरकत्व के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो अन्योन्य प्रेरकत्व में क्या होता है, जब कोई भी दो कुंडलियां पास-पास में रखी जाती है, ठीक है, जैसे कि हम इस कुंडली की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक कुंडली हमारी ये रखी गई है और इसी के पास में हमने एक दूसरी कुंडली रखी है। तो क्या होगा कि अगर आप यहाँ पे धारा प्रवाहित करते हैं आई, तो यहाँ पे धारा प्रवाहित करने के कारण जो दूसरी कुंडली है उसके बद्ध जो फ्लक्स है उसमें परिवर्तन होता रहता है। तो इसे ही कहा जाता है दोस्तों यहाँ पे अन्योन्य प्रेरकत्व। कहने का मतलब ये है कि जब आप यहाँ से धारा क्या करते हैं दोस्तों, प्रवाहित करते हैं, तो उसके समीप रखी जो दूसरी कुंडली है वहां पे फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण धारा प्रेरण होने की घटना ही कहलाता है अन्योन्य प्रेरकत्व। तो यहाँ दर्शाया जाता है उसे फाई एस जो होता है वह प्राथमिक कुंडली में प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होता है, या आप इसको यहाँ से हटा करके लिख सकते हैं एम इंटू आई पी, ठीक है। तो ये अन्योन्य प्रेरकत्व जो होगा एम, वो किसके बराबर हो जाएगा, फाई एस के बटे में आई पी, जहाँ पे फाई एस जो है द्वितीयक कुंडली, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, एस सी, और इसे कहते हैं पी सी मतलब प्राथमिक कुंडली। तो एस सी से बद्ध फ्लक्स है। तो होता क्या है कि अब यहाँ पे आपने धारा प्रवाहित करी तो आप क्या कर रहे हैं, यहाँ पे धारा प्रवाह के कारण उत्पन्न हो रहा है चुंबकीय क्षेत्र। और हम अच्छी तरीके से जानते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र होता है वह चुंबकशीलता मतलब किसी माध्यम की चुंबकशीलता के कैसे होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। तो अगर हम बीच में क्या करते हैं, कोई एक नर्म लोहे की क्रोड रखते हैं, ठीक है, तो नर्म लोहे की क्रोड रखने का मुख्य कारण क्या होता है कि यहाँ पे जैसे कि आप देखें चित्र में, हमने यहाँ पे रख दिया नर्म लोहे का क्रोड, ठीक है। तो ये नर्म लोहे का क्रोड आप जो देख रहे हैं, तो अब जैसे ही आप धारा प्रवाहित करेंगे तो ये जो नर्म लोहे का क्रोड है, धारा के प्रवाहित होते से ही क्या हो जाएगा दोस्तों, वहां पे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा और नर्म लोहे के क्रोड के कारण वहां पे दोस्तों चुंबकीय क्षेत्र बी का मान कैसे हो जाएगा, बढ़ जाएगा। कहने का मतलब ये है कि ट्रांसफार्मर में आप नर्म लोहे का क्रोड क्या कर रहे हैं, उपयोग में ला रहे हैं, तो उसका मुख्य उद्देश्य क्या होगा कि जैसे ही धारा प्रवाहित करी जा रही है वैसे ही क्या हो जाएगा, यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र में वृद्धि हो जाएगी, जिसके कारण हम कह सकते हैं कि हमें ऐसा एक पदार्थ उपयोग में लाना होगा जो नर्म मतलब धारा प्रवाहित होते से ही क्या हो जाए, चुंबकित हो सके और धारा के प्रवाह को बंद कर देने पर भी चुंबकित हो सके। तो ट्रांसफार्मर में जो नर्म मतलब जो कुंडली है उसका क्या कम करने के लिए नर्म लोहे का क्रोड बनाया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे नर्म लोहे के क्रोड के उपयोग में लाने के लिए मुख्य कारण क्या होता है कि ट्रांसफार्मर में एक प्रकार की हानि होती है। अगर मान लीजिए कि आप यहाँ पे कुंडली में नर्म लोहे का क्रोड ना उपयोग करके कोई दूसरा उपयोग भी करते हैं, ठीक है, जैसे कि स्टील का जो है कुंडली क्रोड उसका, तो स्टील का अगर आपका ये इस्पात रहता तो स्टील के इस्पात को चुंबकित होने में नर्म लोहे की अपेक्षा ज़्यादा टाइम लगता है। और साथ ही साथ जब आप इसका धारा प्रवाह का मान बंद कर देंगे या धारा की तीव्रता कम कर देंगे तब भी वहाँ पर जो कह सकते हैं दोस्तों चुंबकत्व स्टील में बना रहता है। तो जो शैथिल्य वक्र है उसके हिसाब से यहाँ पे दोस्तों जो स्टील होता है उसका शैथिल्य वक्र कैसा होता है, सर्वाधिक होता है, मतलब बहुत अधिक होता है। तो जितना अधिक ये क्षेत्रफल रहेगा उतना ही ज़्यादा क्या होगा दोस्तों, ऊर्जा का हानि होगा, ठीक है। तो ऊर्जा हानि को रोकने के लिए हम यहाँ पे ऐसे पदार्थ का उपयोग करेंगे जो जैसे ही धारा प्रवाहित करी जाएगी वैसे ही चुंबकित हो जाएगा और धारा प्रवाह का बंद करने पर वैसे ही विचुंबकित हो जाएगा। तो उपरोक्त चित्र में हमने लोहे के लिए प्रदर्शित किया, जबकि नर्म लोहे के क्रोड के लिए दोस्तों जो क्या कहा जाएगा, जो शैथिल्य वक्र दिया जाता है वो बहुत ही छोटा सा होता है, मतलब कुछ इस प्रकार से दिया जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं दोनों में अंतर। तो मुख्य कारण क्या होता है, शैथिल्य हानि को कम करने के लिए बनाया जाता है। तो विकल्प क्रमांक एक प्रश्न का सही उत्तर है, ठीक है। फिर बोला गया है दूसरा कि भंवर धाराओं से उत्पन्न हानि। तो दोस्तों भंवर धाराएं जो होती है वो क्यों उत्पन्न होती है, क्योंकि जब हम यहाँ धारा प्रवाहित करते हैं तो क्या होगा, यहाँ पे फ्लक्स में परिवर्तन होगा और फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण यहाँ पर क्या हो जाएगी, धारा प्रेरित हो जाती है। और ये जो धारा है दोस्तों एक प्रकार की भंवर के भांति उत्पन्न होती है और यहाँ पे जो ऊर्जा है दोस्तों वो काय के रूप में, उष्मा के रूप में क्षय होना प्रारंभ होती है। इसीलिए आप देख सकते हैं कि ट्रांसफार्मर की जो क्रोड है वो कैसी बनाई गई है, यहाँ पे आप देख रहे हैं लाइन लाइन लाइन, तो ये जो प्लेट है वो कैसी बनाई जाती है, पटलित बनाई जाती है। तो ये हमारे प्रश्न का उत्तर नहीं होगा क्योंकि भंवर धारा तो दोस्तों जो ऊष्मा हानि है उससे बचने के लिए लगाई जाती है। तीसरा है कि विद्युत धारा के विपरीत उत्पन्न बल। तो दोस्तों विद्युत धारा के विपरीत उत्पन्न बल भी इसका सही उत्तर नहीं होगा और उपरोक्त में से कोई नहीं, तो ये भी गलत है, मतलब विकल्प क्रमांक एक ही सही था। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।